गाय व भैंस के दूध में अंतर जो बहुत कम लोग जानते हैं। नंबर एक, भैंस अपने बच्चे से पीठ फेर कर बैठती है, चाहे उसके बच्चे को कुत्ता खा जाए वह नहीं बचाएगी। जबकि गाय के बच्चे के पास अनजान आदमी तो क्या शेर भी आ जाए तो जान दे देगी, परंतु जीते जी बच्चे पर आँच नहीं आने देगी। इसलिए उसके दूध में स्नेह का गुण भरपूर होता है। नंबर दो, भैंस को गंदगी पसंद है, कीचड़ में लथपथ रहेगी, पर गाय अपने गोबर पर भी नहीं बैठेगी, उसे स्वच्छता प्रिय है। नंबर तीन, भैंस को घर में दो किलोमीटर दूर तालाब में छोड़कर आ जाओ, वह घर नहीं आ सकती, उसकी याददाश्त जीरो है। गाय को घर से पाँच किलोमीटर दूर छोड़ दो, वह घर का रास्ता जानती है, आ जाएगी। गाय के दूध में स्मृति तेज है। नंबर चार, दस भैंसों को बांधकर बीस फुट दूर से उनके बच्चों को छोड़ दो, एक भी बच्चा अपनी माँ को नहीं पहचान सकता। जबकि गौशाला में दिन भर गाय व बछड़े अलग अलग शेड में रहते हैं। सायंकाल जब सबका माता से मिलना होता है तो सभी बच्चे हजारों की संख्या में अपनी अपनी माँ के पहचान कर दूध पीते हैं। यह गाय का दूध की याददाश्त। नंबर पाँच, जब भैंस का दूध निकालते हैं तो भैंस सारा दूध दे देती है, परंतु गाय थोड़ा सा दूध ऊपर चढ़ा लेती है और जब उसके बच्चे को छोड़ेंगे तो उस चढ़ाए दूध को उतार देती है। ये गुण माँ के हैं जो भैंस में नहीं है। नंबर छः, गली में बच्चे खेल रहे हो और भैंस भागती आ जाए तो बच्चे पर पैर अवश्य रखेगी, लेकिन गाय आ जाए तो कभी भी बच्चों पर पैर नहीं रखेगी। नंबर सात, भैंस धूप और गर्मी सहन नहीं कर सकती, जबकि गाय गाय मई जून में भी धूप में बैठ सकती है। नंबर आठ, भैंस का दूध तामसिक होता है, जबकि गाय का सात्विक। नंबर नौ, भैंस का दूध आलस से भारी होता है, उसका बच्चा दिन भर ऐसे पड़ा रहेगा जैसे भांग खाकर पड़ा हो। जब दूध निकालने का समय होगा तो मालिक उसे उठाएगा, परंतु गाय का बछड़ा उतना उछलेगा कि आप रस्सा खोल नहीं पाएंगे। फिर भी लोग भैंस खरीदने में लाखों रुपए खर्च कर देते हैं, जबकि गौ माता का दूध अमृत समान होता है। जय गौ माता की। दोस्तों, मुझे आशा है कि ये वीडियो आपको पसंद आई होंगी। पसंद आई है तो मेरे YouTube channel SK Sharma double two six eight को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके हमारा मनोबल ज़रूर बढ़ाए। दोस्तों, इनमें से कौन सी जानकारी आपको सबसे अच्छी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद दोस्तों।